तो मैं आज अब बुली के जाने वाला हूँ चांद और तारों की सेर करने लेकिन घर बैठे बैठे वो कैसे ओ देखने के लिए भाई बड़ा क्रेजी को सब्सक्राइब करो क्योंकि आइसे ही बक्वास से वीडियो आते रहते हैं जिनका कोई मतलब नहीं है लेकिन इस चौक चौकोज मून ईन स्टार्स जिसको खाके आप चले जाओगे सीधा चांद सितारों की सेर पर तो देखिए इनका नाम मून ईनस्टार्स उन्होंने रखा क्यों है क्योंकि सारी इसके अंदर के चौकोज मून ईनस्टार्स की तरह दिखते हैं भाई इतने खूब सूरत मून स्टार्स जैसे चौकोज है ये कि इनको खाने का मन ही नहीं कर रहा मुझे लेकिन फिर भी इसे खाना तो पड़ेगा भाई क्योंकि इतनी महनत से उन्होंने बनाया है तो देखिए मैं एक छोटी सी कटोरी में सारे चांद तारे डालके उसके उपर मस्त सा दूद डालके आप को बताऊंगा कि इसमें अलग कुछ है या फिर वही बस चौकोज के मज़े है लेकिन शेप अलग है तो थोड़ा सा दूद मैंने इसके अंदर डाल दिया है मैंने दूद को उबाला नहीं है अगर आप ये बच्पन से नहीं करते आ रहे तो मैं आपको रेकमेंड नहीं मुझे चल जाता है तो मैं चला लेता हूँ तो देख ये मस्त क्यूट से चान सितारे और ये मेरा बड़ा सा चम्मच इसके अंदर घुज गया है कुछ चान सितारे मेरे चम्मच पर है और मैं इसको खा के आपको बताना चाहता हूँ कि भाई इसकी टेश्ट वैसी ही है जै कैसे नॉर्मल चाहोस की होती है बाई कुछ अलग नहीं